दोस्तों, अब Russia ने यूक्रेन में वो काम करना शुरू कर दिया है जिसकी Russia से बिल्कुल भी उम्मीद नहीं की जा रही थी। और अब Russia की तरफ से यूक्रेन में एक तरीके के छोटे परमाणु बमों को दागना शुरू कर दिया गया है। दरअसल Russia की तरफ से अब यूक्रेन में थर्मल बमों का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया गया है। थर्मल बम को आप एक छोटा न्यूक्लियर बम समझ सकते हैं, क्योंकि जहां पर भी ये बम गिरता है उस एरिया से ये ऑक्सीजन को पूरी तरीके से खींच लेता है, जिस वजह से दुश्मन देश की सेना सांस नहीं ले पाती है। किसी भी युद्ध में थर्मल बम का चलना पूरी तरीके से बैन होता है और इन थर्मल बमों के अंदर केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे ये बम बहुत ही बड़े इलाके की ऑक्सीजन को पूरी तरीके से खत्म कर देते हैं। और अब Russia की तरफ से इन्हीं थर्मल बमों का इस्तेमाल यूक्रेन पर किया जा रहा है और Russia की तरफ से इन बमों को दागे जाने की वजह से आने वाले समय में Russia के ऊपर वॉर क्राइम भी पूरी तरीके से लग सकता।